kamal nath जी, आनंद जी जिक्र कर ही रहे थे कि वो बाबा बागेश्वर धाम की शरण में और सारा, मतलब जो हिंदुत्व का प्लैंक है एक तरह से उन्होंने उस पर बीजेपी का एक अधिकार नहीं होने दिया। ये priyanka gandhi है तो उस पर भी वो बाकायदा चल रहे हैं। एक और बड़ी बात जो है, जो महत्वपूर्ण ये है कि झगड़ा इस बार बीजेपी में ज्यादा है, एमपी में।
एमपी में।
भाई ग्वालियर चंबल संभाग से उनके नेता ज्योतिरादित्य सिंधिया, नरेंद्र सिंह तोमर, क्या कहते हैं वीडी शर्मा और नरोत्तम मिश्रा, चारों एक ही क्षेत्र से हैं।
हम्म।
वहां टिकटों अभी तक, अभी जो अड़तीस उनतालीस टिकट जारी हुए उनमें ग्वालियर चंबल संभाग की, की शायद दो ही तीन सीटें हैं, बहुत ए, सीटें, मतलब वहाँ भी बहुत रस्साकसी है। तेईस आदमी जो आए उनमें दिया जाएगा, कुछ का एक दो का कट भी गया है, नहीं मिलेगा। फिर आपस में एक दूसरे का एडजस्टमेंट करना। कांग्रेस में तो झगड़े इस बार नहीं, इस बार वहाँ ज़्यादा झगड़े हैं। ये ठीक है कि कांग्रेस बीजेपी संगठित पार्टी है, अनुशासित पार्टी है, ले दे करके संघ का डंडा और सेंट्रल लीडरशिप का अनुशासन चल जाता है, लेकिन अभी जो टिकट डिक्लेयर हुए हैं आप देख लीजिए कितना विद्रोह की खबरें आ रही हैं। हर जिले जहाँ जहाँ जो है लोग प्रदर्शन कर रहे हैं वो कर रहे हैं, तो, तो सब कुछ ठीक ठाक नहीं है वहाँ।
ओके।
इसलिए मैं कह रहा हूँ कि टक्कर चूंकि रिकवरी हुई है, बीजेपी ने किया है, तमाम सारी योजनाएं भी शिवराज सिंह ने घोषित की हैं, उनका एक असर है, लेकिन इसके बावजूद अभी कांग्रेस को मैं वहां पर आगे देख रहा हूं। अब अभी चुनाव में चार महीने, तीन महीने हैं, दो तीन महीने, तो उसके बाद अब तक क्या स्थिति बनती है, कांग्रेस अपनी बढ़त बढ़ा लेती है या बीजेपी मुकाबले पहुंच जाती है, अभी कुछ कहना मुश्किल है।
बाकी, हाँ, बाकी देखें उसमें फिर, हाँ ठीक है। और राजस्थान में आप जो टक्कर दिखा रहे हैं,
राजस्थान में देखिए, राजस्थान में निश्चित रूप से जो रिवाज तो सरकार बदलने पलटने का रहा है और बीजेपी को पूरी उम्मीद है कि इस बार रिवाज कायम रहेगा।
हाँ।
छह महीने पहले बिल्कुल एक तरफा स्थिति थी बीजेपी के पक्ष में, हम लोग भी ये मान के चल रहे थे और कहा जाता था। पिछले छह, जब ये सचिन पायलट अशोक गहलोत का झगड़ा बिल्कुल चरम पे था और अशोक गहलोत ये सारी चीज़ें और वहाँ के रिवाज को लेके, इधर एक तो क्या हुआ, झगड़ा जो है इसको बड़े प्यार से, जैसा कि आशुतोष जी ने कहा कि मैनेज कर लिया गया, मैनेज कर लिया गया, सुलझा नहीं, मैनेज कर लिया, वो खामोश रहेंगे, चुनाव तो खामोश रहेंगे।
मैनेज ही हुआ है अभी तो, क्योंकि अभी सचिन पायलट खामोश हैं। <laughs> खामोश ही है वो। हाँ
उन, उनको जो जिस तरह से बातें उनसे की गई हैं खरे, और इसमें खड़गे जी की बहुत बड़ी भूमिका है, पूरा खड़गे जी को देना चाहिए श्रेय कि कैसे उन्होंने झगड़ा सुलझाया। उन्होंने सीधे सीधे कह दिया कि मैं उन्नीस सौ अठहत्तर में मंत्री था कर्नाटक में, और दो हज़ार तेरह में जब मुझे मुख्यमंत्री बनना था तो उन सिद्धारमैया को मुख्यमंत्री बनाया गया जो दो हज़ार छह में पार्टी में आए थे, मैंने तो पार्टी नहीं छोड़ी।
हाँ।
ये सचिन पायलट से कहा उन्होंने, और कहा कि आप पास अभी उम्र है, सब कुछ है, आप कांग्रेस में हैं तो देश के नेता हैं, अलग जाएंगे तो आप कहाँ जाएंगे मैं नहीं जानता।
टाइम है अभी, हाँ।
मतलब बहुत तरीके से उन्होंने एक बड़े बुजुर्ग की तरह समझाया और सचिन पायलट इस समय खामोश हैं इसलिए। और दूसरा जो अशोक गहलोत ने जो तमाम सारी योजनाएं लागू की हैं, इसमें सबसे बड़ी चिरंजीवी योजना है कि आयुष्मान योजना का इतना हम लोग सब लोग बीजेपी और केंद्र सरकार ढिंढोरा पीटती है, पच्चीस लाख का इलाज किसी को भी, कोई गरीब अमीर की सीमा नहीं है, और सरकारी अस्पताल से निजी अस्पताल में डॉक्टर ने स्ट्राइक भी सब किया, राइट टू हेल्थ दिया उन्होंने, पहली बार देश का राज्य है जिसे राइट टू हेल्थ दिया है, सबसे बड़ी योजना उनकी चिरंजीवी योजना है।
हाँ, स्मार्टफोन, हाँ।
फिर उसके बाद महंगाई, सिलेंडर, फ़ोन, दुनिया भर की तमाम सारी योजनाएं उन्होंने की है, तो उनका कुछ असर हुआ है। एक बड़ी महत्वपूर्ण बात है, जितने सर्वे आपके हुए अभी तक के, मैं दो तीन चैनलों पर गया हूँ, अशोक गहलोत के खिलाफ कोई एंटी इनकम्बेंसी नहीं है और आज भी रेस में चालीस बयालीस पैंतालीस परसेंट के आसपास उनको सीएम के लिए मिलता है, सबसे आगे वो।
सीएम के पद के लिए।
एंटी इनकम्बेंसी वहां अगर है तो विधायकों के खिलाफ है। जो कांग्रेस के विधायक हैं उन्होंने जो मनमानी की है, जिस तरह से अशोक गहलोत ने छूट भी दे दी थी क्योंकि उनको सरकार चलानी थी, जब सचिन पायलट वाला जो ये एपिसोड हुआ मानेसर वाला, तो उनको लगा विधायक चले ना जाए, तो विधायकों को उन्होंने खुली छूट दे दी।
ओके,
तो विधायकों की जो एंटी इनकम्बेंसी है वो कांग्रेस के लिए भारी पड़ सकती है। और अगर कांग्रेस ने टिकट काट दिए तीस चालीस परसेंट विधायकों के, तो जो टक्कर की मैं बात कर रहा हूँ, तो फिर वो टक्कर सामने और आ जाएगी। और वसुंधरा फैक्टर के बारे में आशुतोष जी और लोग बता ही चुके हैं, उसको दोहराने की कोई जरूरत नहीं है। वसुंधरा एक बड़ा फैक्टर है। बीजेपी, अगर वसुंधरा को बीजेपी ने कर्नाटक की तरह येदियुरप्पा के साथ जैसा किया था वैसा किया, तो फिर कर्नाटक जैसी स्थिति भी हो सकती है। और झगड़े की बात जहां तक है, कांग्रेस में सिर्फ रघुवल सचिन पायलट अशोक गहलोत के बीच में है, बीजेपी में तो नीचे तक है। सतीश पूनिया, गजेंद्र सिंह शेखावत, राज्यवर्धन सिंह राठौर, वसुंधरा, अब इतने सारे ग्रुप हैं बीजेपी में नीचे तक कि वो जिले जिले तक है, ऐसा नहीं है कि वो खाली, तो वो दोनों जगह है।
ओके ओके, तो अब ये आकलन के बाद, हाँ, जो मेरे पास थोड़ा सा टाइम बचा है, हाँ जल्दी से,
और छत्तीसगढ़ के बारे में हम सब बात कर ही चुके हैं। छत्तीसगढ़ में एक लाइन और जोड़ दूं, जो अभी आनंद भाई कह रहे थे कि हिंदुत्व की राजनीति bhupesh baghel भी कर रहे हैं, bhupesh baghel ने हिंदुत्व के साथ साथ छत्तीसगढ़िया आइडेंटिटी को भी जोड़ लिया है अपने साथ। वो एक उनका एडिशनल पॉइंट है, सबसे बढ़िया छत्तीसगढ़िया का नारा दे करके सारे उनके कार्यक्रम छत्तीसगढ़ में।
उसमें तो खैर जैसे मैंने कहा छत्तीसगढ़ में तो सर्वसम्मति है, सबको लगता है कि छत्तीसगढ़ में कांग्रेस आ गया है। शरद प्रधान, एक कमेंट करिएगा, ये शिवसेना उद्धव गुट, कभी संजय राउत और आज प्रियंका चतुर्वेदी, ये बार बार कह रहे हैं कि priyanka gandhi को वाराणसी में नरेंद्र मोदी के खिलाफ लोकसभा चुनाव लड़ना चाहिए। आपकी क्या राय है?
मुझे, मुझे नहीं लगता है कि इस तरीके का होने वाला है, क्योंकि जो, अ, प्रैक्टिकल पोजीशन है उसमें तो ये पॉलिटिकल सेंस नहीं बनता है priyanka gandhi को वहाँ खड़ा करके शहीद करवाने का, क्योंकि ये किस उद्देश्य से कह रहे हैं priyanka gandhi? मुझे तो लगता है कि, अ, राय, रायबरेली अपनी मदर की सीट से लड़ेंगी और Rahul Gandhi के बारे में ऑलरेडी अनाउंस भी कर दिया गया और लगता है कि अमेठी में वो वापस अप, अपनी जगह बना लेंगे।
अच्छा, ओके, इस पर विनोद जी का बड़ा इंटरेस्टिंग टेक है। अभी हम थोड़े शो शुरू होने से पहले यही डिस्कस कर रहे थे। विनोद जी आप खुद ही बताइए, <laughs> आपका जो वो एक, एक अलग ही टेक है वो उस पर।
इंटरेस्टिंग टेक है, अब चूंकि इंटरेस्टिंग ही है इसलिए मैं कह रहा हूँ।
हाँ,
हाँ,
अब क्या होगा क्या नहीं होगा मैं कुछ नहीं कह सकता।
क्या क्या
मैं मेरा मेरे हिसाब से Rahul Gandhi जो है भारत जोड़ो यात्रा के बाद जिस तरह से आक्रामक हो गए मोदी जी पर के खिलाफ आक्रामक हैं, तो उनको एक जोखिम लेना चाहिए।
हाँ,
उनको वायनाड और बनारस दोनों जगह से लड़ना चाहिए।
<laughs>
इसलिए कि देखिए एक बार वो अमेठी से हार चुके हैं स्मृति ईरानी से, तो अगर हारे जाएंगे, जो कि हारने की बात हम सब जानते हैं कि मोदी जी को हराना संभव नहीं है, तो कोई उसमें उनके उसमें वो छोटे नहीं हो जाएंगे, क्योंकि एक बार तो अमेठी से अपनी सीट से स्मृति ईरानी से हार गए हैं।
हाँ। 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 हाँ।
ये बड़ा अच्छा सजेशन है, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा सजेशन है।
लेकिन वो जो चुनौती देंगे उसका असर कांग्रेस के वर्कर पर बहुत जबरदस्त पड़ेगा।
और जीत गए तो क्या होगा?
और जीत गए वो तो बहुत अकल्पनीय स्थिति होगी, लेकिन वायनाड से तो जीत ही जाएंगे।
लेकिन विनोद जी इसकी, हाँ वायनाड से, लेकिन इसकी डाउन साइड, हर्षवर्धन त्रिपाठी एक कमेंट, इसकी डाउन साइड ये भी तो है, अगर Rahul Gandhi Varanasi में उतरे मोदी के खिलाफ तो बीजेपी तो पूरे 24 की लड़ाई को राहुल वर्सेस मोदी बना देगी, वो तो चाहती है ये बीजेपी।
देखिए मानक जी, आगे क्या होगा पता नहीं। विनोद जी बहुत वरिष्ठ हैं हमारे, सलाह देते रहते हैं, कांग्रेस के लोग सुने, लेकिन मैं बस इतना ही कह दूं कि जहां नरेंद्र मोदी होते हैं वहां Rahul Gandhi प्रचार तक नहीं करने जाते। गुजरात में हम लोगों ने देख लिया था। दूसरा, 2019 में priyanka gandhi के लिए भी ऐसे वाटर टेस्टिंग हुई थी, कहे प्रियंका जी लड़ने जा रही लड़ने जा रही, पता चला सब बाद में कहा कि अरे सब फालतू की बात है। अजय राय उत्साहित हुए, अध्यक्ष बने थे, कह दिया अमेठी Rahul Gandhi आ रहे हैं। शाम तक अजय राय को कहना पड़ा कि नहीं नहीं आ नहीं रहे हैं, कार्यकर्ताओं की इच्छा है। तो अब कार्यकर्ताओं की सुने, ये बड़ी बात।
कार्यकर्ता चाहते हैं और फैसला तो पार्टी आला कमान को लेना है। टाइम खत्म हो गया है, बहुत धन्यवाद।